हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करने वाले हैं bank nifty का। यहाँ पे आप देखेंगे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कल की हमारी क्या स्ट्रेटेजी होने वाली है, कहाँ पे सपोर्ट, कहाँ पे रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, किस तरीके से मार्केट मोमेंटम कर सकता है, सारी चीजों का हम डिस्कशन करेंगे। क्या क्या रेंज मार्केट में नजर आ रहे हैं, अगर कोई पैटर्न नजर आ रहा है तो उसका भी डिस्कशन करेंगे, तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम नजर डालते हैं 30 को। 30 को आप देखेंगे हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक ही चीज थी, हमने आपको एक लेवल बताया था कि अगर इसका ब्रेकडाउन आया, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। अगर इसका ब्रेकडाउन आया तो आपको मार्केट में नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा, नहीं तो ये लेवल आपको सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखाई देगा। और मार्केट ने इसी जोन में सपोर्ट लेके आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया। ऊपर की तरफ भी आपको रेजिस्टेंस बताए गए थे, मार्केट ने उनकी रेस्पेक्ट की है। जिस किसी ने भी इनकी मदद से प्रॉफिट बनाया वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, मार्केट ने इस सपोर्ट जोन पे सपोर्ट लेके पॉजिटिव मोमेंटम दिखा दिया, यानी कि पूरी तरीके से पॉजिटिव नहीं दिखाया लेकिन मार्केट आपको पॉजिटिव दिखाई दिया। अगर आप दोनों कैंडल पे देखेंगे अच्छा खासा मूव हमें देखने को मिला और जल्दी ये मोमेंटम आपको मार्केट में देखने को मिल गया। लगभग 400 प्लस पॉइंट का आपको ये मोमेंटम देखने को मिलेगा। काफी बड़ा मूव था। आप यहाँ पे देखेंगे 33,200 से नीचे ही है और आप देखेंगे 33,600 से ऊपर मार्केट ने मोमेंटम दिखाया। तो अब यहाँ पे हमने क्या देखा, ये मोमेंटम आते ही मार्केट एक रेंज में हो गया, एक साइडवेज मोमेंटम दिखाई दिया। अब अपॉर्चुनिटी ये शुरुआत में ही थी, क्योंकि आपको बताया गया था अगर सपोर्ट दिखाया तो आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा एक। उसके बाद एक साइडवेज मोमेंटम में आपको कोई खास अपॉर्चुनिटी मार्केट में नहीं दिखाई देगी। अगर किसी ने पोजीशन बनाने की कोशिश भी की होगी तो डेफिनेटली या तो उसे ज्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ होगा या फिर उसे लॉसेस का सामना करना होगा, करना पड़ा होगा। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि जब भी साइडवेज मोमेंटम आए आपको अवॉइड करना है मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए। अब देख लेते हैं हमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट में नजर आ रहे हैं। सबसे पहले हम समझते हैं इसी जोन को, जिस जोन पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है, ये हमें एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिखाई दिया पूरे ही दिन। अगर आप यहाँ पे देखेंगे आपको अच्छे खासे सपोर्ट लेवल दिखाई दिए। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया, फिर आपको जो 29 के लो है, जो 30 का लो है, इस जोन में सपोर्ट देखने को मिलेगा। यानी कि हमारा वही सपोर्ट लेवल जो कि 33,200 है, जिसका डिस्कशन हमने कल भी किया था, यही सपोर्ट जोन आपको देखने को मिलेगा। अब जो ये सपोर्ट जोन है ये सिर्फ यहीं पे इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, एक झलक मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूं।
ये जोन पहले भी इंपॉर्टेंट रहा है। आप यहाँ पे देखेंगे 13 में देखिए, 14 में देखिए, 15 में देखिए, 16 में देखिए, पहले भी एक मजबूत सपोर्ट के रूप में काम कर चुका। इवन 16 को इसका ब्रेकडाउन मिला, ये रेजिस्टेंस के रूप में काम कर चुका। तो मार्केट यहीं पे ही सपोर्ट ले रहा है, तो ये सपोर्ट हमारे लिए काफी जरूरी है। अगर मार्केट में हम नेगेटिव मोमेंटम चाहते हैं, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखना चाहते हैं, तो मार्केट को इसका ब्रेकडाउन देना ही पड़ेगा। उस केसेस में जो आपको अगला सपोर्ट दिखाई देगा वो 32,800 के जोन में दिखाई देगा। यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मार्केट ने पहले एक मजबूत रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था और मैंने आपको बताया अगर कोई रेजिस्टेंस जोन है उसका ब्रेकआउट मिला तो आपको सपोर्ट की तरह काम करता हुआ दिखाई देगा। तो इस चीज को आप समझ गए। पहला सपोर्ट क्या रहेगा, 33,200 ही रहेगा, जो कि आज भी सपोर्ट बना हुआ था और कल भी सपोर्ट बना हुआ था और पहले भी आप देख सकते हैं ये लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। तो इस लेवल पे हमारी खास नजर होनी चाहिए। वहीं बात करते हैं रेजिस्टेंस की। पहला रेजिस्टेंस यही जोन में रहने वाला है जो कि 33,600 है। यहाँ पे भी आप पीछे भी देखेंगे आपको यहाँ पे अच्छे खासे रेजिस्टेंस दिखाई देंगे। एज ए रेजिस्टेंस ये लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो आपको सीधे सीधे 33,800, अगर इसका भी ब्रेकआउट मिला तो 34,000 तक के लेवल मार्केट में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन मार्केट इस रेंज की रेस्पेक्ट और भी कर सकता है, क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे 13, 14, 15 को भी लगातार 3 दिन तक मार्केट ने इस रेंज की रेस्पेक्ट की थी। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि यहाँ पे भी 3 दिन तक ही करेगा, लेकिन ये हमारी मदद कर देंगे प्रॉफिट बुकिंग करने में और नई पोजीशन बनाने में, क्योंकि हमें एग्जैक्ट पता रहेगा कि रेजिस्टेंस कहाँ पे हो सकता है या फिर सपोर्ट कहाँ पे हो सकता है। अगर इसका ब्रेकआउट मिला फिर से एंट्री पॉइंट मिल सकता है, या इसका ब्रेकडाउन मिला फिर से आपको एंट्री पॉइंट मिल सकता है। इस रेंज को समझ गए। देखो कुछ भी समझ में ना आया प्रीवियस वीडियो जाके देखो पहले दिन वाली, और अगर तब भी समझ में ना आया इसी वीडियो को वापस जाके देखो, और उसके बाद भी समझ में ना आया तो आपको कमेंट करना है। इस रेंज को आपको फिर से समझाया जाएगा। तो हम फिर से वहीं वापस आते हैं, आपको इन दोनों रेंज का पता चल गया। तो यहाँ पे हम डिस्कशन क्या कर रहे थे कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पे खड़ा है। कल के दिन यही लेवल हमारे लिए, अगर हम 29 की बात करें, एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, यानी कि पहले एक रेजिस्टेंस था, इसका ब्रेकआउट मिला, अब ये सपोर्ट की तरह आपको काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यानी कि हमें दोनों ही चीजें यहाँ पे क्लियर है। अगर मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया तो यानी कि एक आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। उस सिचुएशन में जो रेजिस्टेंस रहने वाला है 33,600 रह सक-, रहेगा, क्योंकि आप देखेंगे 30 वाला रेजिस्टेंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आज वाला साथ के साथ हाई से ऊपर है, पर आपको यही जोन लेके चलना है 33,600 जो पहले रेजिस्टेंस के रूप में आपको नजर आएगा। दूसरी पॉसिबिलिटी की बात करें, अगर मार्केट ने इस लेवल का ब्रेकडाउन दे दिया, उस सिचुएशन पे जो 29 का लो है और 30 का लो है, जिस जोन में मार्केट ने सपोर्ट लिया है, यही सपोर्ट यानी कि 33,200 आपको सपोर्ट के रूप में दिखाई देगा। अब अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, इसका ब्रेकडाउन मिल गया, उस सिचुएशन में क्या ऊपर की तरफ लेवल होंगे, क्या नीचे की तरफ लेवल होंगे, इनका डिस्कशन हम आगे करेंगे। फिलहाल आप यहां तक समझ गए। अब सीधे चलते हैं नो ट्रेडिंग जोन की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 33,468 है, वहीं नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे ये 33,328 है। ये चीजें आपको समझ में आ गई। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है, आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। अगर आपको मिला इसका ब्रेकआउट, प्राइस ऊपर सस्टेन होता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज, या सीधे सीधे आप ये कह सकते हैं जो 30 का हाई है इस जोन तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। वहीं बात करें निचले वाले लाइन की, अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिला, प्राइस सस्टेन किया तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, या सीधे सीधे बात करें जो 29 और 30 के लो है यहाँ तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं, इस जोन तक के लेवल जो कि है 33,200। यहाँ तक चीजें क्लियर होगी। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे, नीचे की तरफ क्या लेवल रहेंगे, इनका डिस्कशन कर लेते हैं हम पिवट पॉइंट की मदद से। यहाँ पे आप देखते हैं अगर bank nifty में आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 33,529 पे आप देख सकते हैं। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 33,630 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकआउट दे दिया, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 33,723 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 33,147 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है तो उसकी जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 33,053 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दे दिया, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 32,902 पे आपको तीसरा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डालते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 7 जुलाई की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को।
रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 33,500 पे आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 10.2 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया फिर आप देखेंगे 34,000 पे, जहां पे आपको 7.8 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें सपोर्ट की तो 33,000 पे आपको एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 9.5 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया फिर आप देखेंगे 32,500 पे, जहां पे आपको 6.6 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप हमारी Website को विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप यहाँ पे चार्ट पैटर्न और कैंडलस्टिक पैटर्न से रिलेटेड जाके एपिसोड्स देख सकते हैं और अपनी नॉलेज को इंक्रीज कर सकते हैं और इन सारी चीज़ों को मार्केट में अप्लाई करके अपने प्रॉफिट को भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो जल्दी से Website को विजिट कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। फिलहाल आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.